हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। देखिए, मार्केट अब जो है थोड़ी थोड़ी रिकवरी करते हुए हमें देखने को मिल रही है। एक अच्छा खासा जंप जो है आज बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और nifty 50 दोनों में ही हमें देखने को मिल रहा है। लगभग लगभग पॉइंट सेवन जीरो परसेंट के आसपास की बढ़त जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और nifty 50 में हमें देखने को मिल रही है। तो एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ये मिलती है कि अगर अब मार्केट अप ट्रेंड में आ रहा तो यानी कि जब नीचे चला गया था तो यहाँ पे अब डिप में परचेजिंग करने का स्टॉक्स को बहुत ही बढ़िया मौका, क्योंकि बड़े-बड़े स्टॉक्स जो हैं वो नीचे आ चुके हैं इस टाइम। और एक बड़ी इन्वेस्टमेंट अगर आप वेल्थ क्रिएट करने के लिए एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो डिप में परचेजिंग करने का इस टाइम बहुत ही बढ़िया मौका है। और जब वो दोबारा से अगर और ऊपर जाए तो एक मतलब एक एवरेज लेके चलिए आप, अगर आप मार्केट में अपने वेल्थ क्रिएट करनी है, एक बढ़िया पोर्टफोलियो अगर डिजाइन करना है तो बढ़िया स्टॉक्स को इस टाइम आप परचेज करके चल सकते हैं। बहुत ही शानदार मौका है। और इसी बीच में आज हम बात करने वाले हैं cressanda solutions के बारे में, क्योंकि ये स्टॉक जो है मल्टी बैगर रिटर्न्स दे चुका है और फिलहाल जो है एक कंसोलिडेशन जोन में ही आपको देखने को मिल रहा है। कल की बात करूँ तो कल क्लोजिंग जो हुई थी वो अपर सर्किट में हुई थी। स्टॉक ने शाम के टाइम जो है एकदम से तेज़ी दिखाई और स्टॉक जो है लोअर सर्किट से अपर सर्किट में चला गया था। तो अभी आगे की स्ट्रेटेजी क्या कुछ होनी चाहिए, कितना कुछ सेलिंग प्रेशर, बाइंग प्रेशर है और क्या कुछ टेक्निकल चार्ट कहता है आज की डेट में, तो इस बारे में आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब जो है मुझे और मोटिवेट करता है ताकि सही स्टॉक्स के बारे में सही टाइम पर सही जानकारी आप लोगों तक मैं प्रोवाइड कर पाऊँ। और आप मेरे टेलीग्राम चैनल से अगर जुड़ना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। तो देखिए, फिलहाल की अगर आज की बात करूँ तो अभी फिलहाल जो करंट प्राइस है cressanda solutions का वो चल रहा है सत्ताईस रुपये पचास पैसे, यानी कि दो परसेंट के आसपास की तेज़ी है, पचपन पैसे की तेज़ी अभी देखने को मिल रही है। पिछली क्लोजिंग छब्बीस रुपये पचानवे पैसे पे थी और कल जो है स्टॉक में अपर सर्किट हमें देखने को मिला था, लेकिन आज जो है हल्की सी गिरावट जो है देखने को मिल रही है, लेकिन मार्केट फिर भी पॉजिटिव मूड में हो सकता है मार्केट एंड के टाइम जो है आपको स्टॉक में अपर सर्किट दोबारा से आते हुए आज देखने को मिल जाए। अब बात करूँ पाँच दिन की, तो पाँच दिन में स्टॉक देखिए लगभग लगभग सात परसेंट के आसपास की गिरावट दिखा चुका है और इसी बीच में जो है लोअर सर्किट लगे थे और कल की डेट में जो है अपर सर्किट था और आज भी जो है पॉजिटिव मूड में ही हमें cressanda solutions देखने को मिल रहा है। बात अगर एक महीने की करूँ तो अब देखिए दो दिन पहले एक महीने का चार्ट जो था वो नेगेटिव शो हो रहा था और अभी जो दो दिन की तेजी है उसकी वजह से स्टॉक अब जो है एक महीने का three point three eight percent की मतलब ग्रीन जो है चार्ट हमें देखने को मिला, यानी कि एक महीने के अंदर साढ़े तीन परसेंट के आसपास के रिटर्न जो है cressanda solutions ने दिए हैं। अब बात करूँ अगर छः महीने की तो दो सौ पैंतालीस परसेंट के रिटर्न है और अगर एक साल की बात करूँ तो मल्टीबैगर रिटर्न से थ्री थाउजेंड परसेंट के रिटर्न जो है cressanda solutions ने एक साल के अंदर दिए हैं। अब अगर आज के बाइंग प्रेशर और सेलिंग प्रेशर की बात करूँ तो लगभग लगभग सत्रह लाख शेयर्स जो हैं बाइंग ऑर्डर में देखने को मिल रहे हैं और एक लाख शेयर जो हैं वो हमें सेलिंग ऑर्डर में देखने को मिल रहे हैं मार्केट ओपनिंग के टाइम, यानी कि लगभग लगभग साढ़े तीन लाख शेयर्स का वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है, यानी कि साढ़े तीन लाख शेयर्स जो है खरीदे और बेचे जा चुके हैं इतनी मार्केट ओपनिंग के टाइम में ही, यानी कि अभी कोई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ मार्केट ओपनिंग को। बट लेकिन एक चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है कि देखिए बहुत सारे लोग जो हैं ऊपर के लेवल से बाई करके सेल कर चुके हैं। ये चीज़ मैंने जब स्टॉक में देखिए यहाँ पे इस रेंज में आ गया था तब मैंने पहली जो वीडियो बनाई थी स्टॉक को लेके इस रेंज में आने के बाद पच्चीस छब्बीस रुपये का मैंने ये बताया था कि इस रेंज में ही ये स्टॉक आपको घूमते फिरते देखने वाला है काफ़ी दिन अब।
पच्चीस, छब्बीस, मतलब एक बीस तीस की रेंज में ही जो है यहाँ पे ही आपको ये स्टॉक ऊपर नीचे ही होते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि अब जो है बहुत ज़्यादा रिटर्न्स ऑलरेडी दे चुका है, तो यहाँ पे अब करेक्शन कंसोलिडेशन दोनों ही चीज़ें इस स्टॉक के अंदर होनी है। और क्वार्टर वन के रिजल्ट्स अभी आने वाले टाइम में कैसे कुछ आते हैं, क्योंकि क्वार्टर वन का जो है एंड होने वाला है, दस दिन के बाद जो है क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आने के लिए डेट अनाउंसेज होने स्टार्ट हो जाएंगे। और इसी बीच में cressanda solutions के क्या कुछ क्वार्टर वन के नंबर्स आते हैं, तो उसके बाद जो है एक प्रोग्रेस जो है आपको cressanda solutions में आने वाले टाइम में भी देखने को मिल सकती है। और अभी फिलहाल का जो बाइंग प्रेशर और सेलिंग प्रेशर तो बहुत ही कम है, लेकिन बाइंग प्रेशर फिर भी बहुत ही ज़्यादा, लगभग सोलह लाख शेयर्स का है। और इतना वॉल्यूम जो है काफ़ी, इतना जो बाइंग प्रेशर वो काफ़ी है स्टॉक को मेंटेन करने के लिए। अगर सेलिंग प्रेशर जो है बल्क में नहीं सेलिंग होती है तो ये स्टॉक जो है आपको पूरा दिन जो है मार्केट में अप मूवमेंट में ही अपनी क्लोजिंग देते हुए नजर आएगा। अगर मैं कंपनी के देखिए पी की बात करूँ तो टू सेवन फोर फाइव अभी भी ओवरबोट ही है, पी जो है अभी भी नीचे नहीं आया है, बहुत ही ज़्यादा पी अभी भी cressanda solutions का हमें देखने को मिल रहा है। टेक्निकल चार्ट की बात करूं तो अगर यहाँ से अब पॉजिटिव ब्रेकआउट देता है तो लगभग छत्तीस रुपये के आसपास, देखिए अब जो तेजी आई है अगर ये ब्रेकआउट देता है छत्तीस रुपये के आसपास तो फिर जो है आपको ये अपना बावन वीक हाई भी क्रॉस करते हुए नजर आ सकता है, क्योंकि इस रेंज में आके दोबारा से सपोर्ट लिया स्टॉक ने और अब पॉजिटिव मोमेंटम में दोबारा से स्टॉक जो है ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है। अगर ब्रेकआउट पॉजिटिव देता है तो यहाँ से एक बड़ी तेजी आपको cressanda solutions में आने वाले टाइम में भी देखने को मिल सकती है। रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स की बात करूं तो देखिए पहला रेजिस्टेंस सत्ताईस रुपये अठहत्तर पैसे, सेकंड रेजिस्टेंस अट्ठाईस रुपये बासठ पैसे और थर्ड रेजिस्टेंस तीस रुपये अट्ठाईस पैसे का इस टाइम। और सपोर्ट लेवल्स की तो अभी रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि स्टॉक जो है अप मूवमेंट में पॉजिटिव मूवमेंट जो है cressanda solutions के अंदर आज हमें देखने को मिल रहा है। तो अभी ऊपर जितना बढ़ेगा तो वो रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए ऊपर जाएगा। अगर पैंतीस छत्तीस रुपये का एक रेजिस्टेंस ब्रेक करता है, अगर तेजी कंटिन्यूस रहती है तो एक बड़ी तेजी की संभावना यहाँ पे cressanda solutions में आपको आने वाले टाइम में देखने को मिल जाएंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।